तो मानसून का सीज़न चल रहा है और मानसून के सीज़न में गुड़हल हमारा काफ़ी अच्छे से फ्लावरिंग करता है। पर अक्सर ये एक समस्या देखी जाती है कि इसमें पत्तों का जो है, ये पत्तियाँ इसकी पीली पड़ने लग जाती हैं, साथ में जो इसमें कलियाँ आती हैं तो ये देखिए कलियाँ इस प्रकार से फूल नहीं बन पाती और ड्रॉप हो जाती हैं सूख कर। ये देखिए, और साथ में आप देख सकते हैं नीचे ढेर सारी कलियाँ हमारी नीचे गिरी हुई हैं। तो ये क्यों होता है और पौधे की जो ग्रोथ हो रही होती है, काफ़ी अच्छी ग्रोथ हो रही होती है और अचानक से ग्रोथ रुक जाती है, इसके पीछे क्या रीज़न है और इसको कैसे हम पौधे को इन बीमारियों से कैसे मुक्त कराएँगे, क्या बीमारी है और इसका इलाज क्या है, तो वीडियो में पूरी चीज़ों को देखेंगे। और साथ में जो हम कंपोस्ट यूज करते हैं, कैसे यूज करना है और इसका ट्रीटमेंट कैसे करना है, सारी चीज़ों पे बात करेंगे। तो आइए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों जो सबसे पहली चीज़ मैं आपको बताऊं कि जो सबसे पहली समस्या होती है, ये पत्तियों के पीले पड़ने का जो रीजन होता है, इसके पीछे तीन कारण होते हैं। पहला, ओवर वाटरिंग या अंडर वाटरिंग। मानसून के सीजन में आप देखें जब पौधा गमला हमारा बाहर रहता है खुले में, तो लगातार बारिश होती है जिससे पौधे में पानी अच्छे से पड़ा रहता है और मिट्टी कभी-कभी हमारी ड्रेन नहीं हो पाती है तो फिर पानी इसमें लग जाता है और ड्रेन हो भी जाती है तो लगातार बारिश की वजह से मिट्टी नम रहती है, तो जो रूट्स होती हैं गीली मिट्टी में अच्छे से फंक्शन नहीं कर पाती और जो मिट्टी में न्यूट्रिएंट्स होते हैं, न्यूट्रिशंस होते हैं, उन्हें पौधों के ऊपरी भाग तक पहुंचा नहीं पाते हैं। इसलिए देखिए ये आपके ऊपरी भाग में जो पत्ते पीले पड़ते हैं तो इसके पीछे रीजन होता है कि जो रूट्स का है वो प्रॉपर वर्क ना कर पाना। ये पहला रीजन हो गया दोस्तों। दूसरा रीजन होता है पौधे में नाइट्रोजन की कमी होने से। तो नाइट्रोजन की जब कमी होती है दोस्तों तो क्या होता है, नीचे से ऊपर तक की सभी पत्तियां धीरे धीरे पीली पड़ने लग जाती हैं। तो इस पौधे में अभी आपको नाइट्रोजन की कमी तो बिल्कुल नजर नहीं आ रही है। आपको ये पहचानना जरूरी है कि कमी किस चीज़ की है जिसकी वजह से पौधों की पत्तियां पीली पड़ रही हैं या जो हमारे फ्लावर बड्स हैं वो ड्रॉप हो रहे हैं। तो इसमें नाइट्रोजन की कमी नहीं है पर मिट्टी में नमी ज़्यादा है, ये एक कमी हो सकती है। दूसरी कमी जो होती है दोस्तों वो होता है मैग्नीशियम की कमी, जिसकी वजह से पत्तों पौधे की पत्तियां पीली पड़ती हैं। ये देखिए इस प्रकार से देख सकते हैं आप, पत्तियां पीली पड़ती हैं और जो इनकी नसें होती हैं वो क्लियर दिखाई देती हैं ग्रीन कलर में। तो ये मैग्नीशियम की कम, मैग्नीशियम की कमी होती है। लेकिन मैग्नीशियम और आयरन ये दो चीज़ें ऐसी हैं जो मिट्टी में मौजूद भी हैं पर नमी अधिक होने की वजह से जो जड़ें हैं वो इनको प्रॉपर तरीके से ग्रहण नहीं कर पाते और पौधों में पहुंचा नहीं पाते हैं। तो पहला जो ट्रीटमेंट है वो मैं आपको बताऊं कि मिट्टी को आपको बिल्कुल पोरस रखना है ताकि इसमें वाटर बिल्कुल भी होल्ड ना हो सके। पोरस रखने के लिए आप इसमें क्या कर सकते हैं कि इसको जो है आप मिट्टी की गुड़ाई करते रहें। दोस्तों इस प्रकार से आप गमले की मिट्टी को चेक करते रहें और उसकी गुड़ाई करते रहें ताकि इसमें मिट्टी रुके नहीं। और जो मिट्टी आपकी नम है तो जब आप एक बार गुड़ाई करते हैं नीचे की मिट्टी ऊपर मिट्टी उलट पलट जाती है तो नमी कम हो जाती है, मिट्टी जल्दी जो नमी है वो ड्राई होती है और जो पौधे की रूट्स हैं वो ऑक्सीजन और बाकी न्यूट्रिएंट्स भी काफ़ी अच्छे से ग्रहण कर पाते हैं। तो ये पहला ऑप्शन होता है जो आपको करना है।
और दोस्तों एक चीज़ और बताऊँ आपको, मैंने बताया कि बारिश में पौधे में जो है पानी ज़्यादा लगने की वजह से न्यूट्रिएंट्स की कमी हो जाती है, रूट ग्रहण नहीं कर पाती। इसका मतलब ये नहीं है कि हमें इस पौधे को शेडेड प्लेस में रखना है, नहीं, आपको रखना खुले में ही है। बारिश के बाद जो धूप आती है वो धूप इस पौधे को लगना बहुत ही आवश्यक है, क्योंकि gudhal जो होता है वो फुल सनलाइट को पसंद करता है, तो इसको धूप दिखाना बहुत ही आवश्यक है। तो आपको इसको फुल सनलाइट में बाहर के बाहर ही प्लेस करना, शेडेड एरिया में प्लेस नहीं करना है। अब दोस्तों इस प्रकार से देखिए आपने गुड़ाई कर दी। गुड़ाई करने के बाद आपको मैं बताऊं कि जो ये फ्लावर ड्रॉप्स हो रहे हैं इनके पीछे दो रीजन है कि या तो इसमें नमी ज़्यादा है तो पौधे को मैग्नीशियम और आयरन की डिफिशियंसी हो जाती है, जिसकी वजह से फ्लावर्स ड्रॉप होते हैं। तो आपको इनकी कमी पूरी करनी है। कमी पूरी करने के लिए मैं पहले आपको प्रॉपर तरीका बता देता हूँ कि gudhal की आपको केयर कैसे करनी है, जिसमें ये जो कमी है वो भी पूरी हो जाएगी। तो पहली चीज़ आपको कि मिट्टी की गुड़ाई करनी है और नाइट्रोजन रिच फर्टिलाइजर आपको इस पौधे में देनी है। तो नाइट्रोजन रिच फर्टिलाइजर आप कुछ भी दे सकते हैं, काउडंग कंपोस्ट, वर्मी कंपोस्ट, चाय की पत्ती और कॉफ़ी से बना हुआ कंपोस्ट भी आप इसमें दे सकते हैं, जिससे कि इस पौधे की नाइट्रोजन की जो कमी होगी वो दूर हो जाएगी। gudhal का, गुलाब का पौधा, मोगरा का पौधा जो होता है दोस्तों, ये काफ़ी हैवी फीडर होते हैं, क्योंकि बहुत ज़्यादा हैवी मात्रा में इनकी फ्लावर्स निकल के आते हैं, तो इन्हें ज़्यादा से ज़्यादा कंपोस्ट की, भोजन की ज़रूरत होती है। तो आप 15 से 20 दिन में एक बार इस प्रकार से, चाहे आप गाय के गोबर की खाद यूज करें या वर्मी कंपोस्ट, एक गमले में एक से दो मुट्ठी इस प्रकार से यूज कर लें। ये पहला स्टेप होता है दोस्तों, आपको अगर अच्छे से फूल लेना है तो। तो ये देखिए, इसे हमने मिट्टी में गुड़ाई करके अच्छे से मिला दिया है। और मिलाने के बाद, और कभी भी जब कंपोस्टिंग आप करते हैं दोस्तों, तो ये चीज़ ध्यान रखें कि मिट्टी बहुत ज़्यादा गीली नहीं होनी चाहिए और बहुत ज़्यादा ड्राई नहीं होनी चाहिए। अभी आप इस मिट्टी को मैं देख सक मैं आपको दिखाता हूँ थोड़ा करीब से। इस मिट्टी को आप देख सकते हैं, इसमें मॉइस्चर है पर मिट्टी गीली नहीं है, भुरभुरी है। तो ऐसी ही मिट्टी बेस्ट होती है कंपोस्टिंग करने के लिए। ये दोस्तों पहला स्टेप है जिसमें आपको 15 से 20 दिन में एक बार एक से दो मुट्ठी आप वर्मी कंपोस्ट या गाय के गोबर की खाद जरूर अपने पौधे में दें। इसके बाद जो दूसरा होता है जिसमें हम अभी नाइट्रोजन की कमी हमारी पौधे की दूर हो जाएगी और पौधे की ग्रोथ काफ़ी अच्छी होगी। अब दूसरी चीज़, जो पत्तियां पीली पड़ रही हैं, जो आयरन डिफिशियंसी, मैग्नीशियम की कमी और साथ में जो मिट्टी गीली है, तो उसको कैसे दूर करना है। गुड़ाई करने से मिट्टी जो गीली है वो ड्राई हो जाएगी, रूट्स में एयर पहुंचने लग जाएंगी, तो रूट्स मिट्टी में पड़े हुए न्यूट्रिएंट्स को ग्रहण करने लग जाएंगे और पौधों तक पहुंचाने लग जाएंगे। पर जो मैग्नीशियम और आयरन की जो कमी है उसे दूर करने के लिए हमें लेना है ये तीन चीज़ें दोस्तों जिसमें आप देख सकते हैं, ये है नीम खली, ये है एप्सम सॉल्ट और ये है सीवीड का ग्रेनुअल। अगर आप सीवीड ग्रेनुअल नहीं यूज कर है आपके पास अवेलेबल, तो अगर आपके पास इस प्रकार से सीवीड का लिक्विड फर्टिलाइजर है तो आप इसको भी आप इस मिट्टी में यूज कर सकते हैं। लिक्विड है तो मैं उसे कैसे यूज करना है मैं वो बताता हूँ। पहले ये बता दूँ आपको कि ये ड्राई फॉर्म में हमें कैसे यूज करना है। देखिए, जो नीम खली होती है ये मिट्टी में किसी प्रकार की बीमारी हो तो उसके लिए एंटी फंगल एंटी बैक्टीरियल का काम करती है। साथ में इसमें ढेर सारे माइक्रो और माइक्रो एलिमेंट्स होते हैं जो न्यूट्रिशन प्रोवाइड करते हैं पौधों को। एप्सम सॉल्ट मैग्नीशियम सल्फेट होता है, इससे मैग्नीशियम की कमी जो है पौधे में पूर्ति होती है। साथ में जो सीवीड है इसमें बहुत सारे ट्रेस एलिमेंट्स होते हैं, साथ में आयरन की कमी को ये दूर कर देता है। तो अगर आप चाहें तो इसकी जगह आयरन डस्ट यूज कर सकते हैं, पर आयरन डस्ट आप दो से तीन महीने में सिर्फ एक बार यूज कर सकते हैं। इस जो कंपोस्ट को मैं बता रहा हूँ आप महीने में एक बार इन पौधों में दे सकते हैं। अब बात कर लेते हैं दोस्तों इनकी मात्रा की। तो एक गमले में एक चम्मच एप्सम सॉल्ट, एक चम्मच आप ये सीवीड का ग्रेनुअल और दो से एक मुट्ठी के करीब नीम खली का यूज करें महीने में एक बार। इन तीनों चीज़ों को आपस में मिक्स कर लें और मिक्स करने के बाद गमले की मिट्टी की अच्छे से गुड़ाई कर लें और गुड़ाई करके उसमें इसे मिक्स कर दें। ये देखिए, हमने अच्छे से मिक्स कर लिया इन्हें। और एक गमले में आप, मैंने जो रेशियो बताया है उस रेशियो के हिसाब से, चूँकि मैंने ये तीन गमले के लिए बनाया है तो मैं उसको तीन, आ, तीन गमले के रेशियो के हिसाब से बनाया हूँ। इस प्रकार से देखिए आपको दे देना है। और इन्हें देने के बाद आप इन्हें मिट्टी में मिला दें और इसके बाद आपको कर देनी है वाटरिंग। तो दोस्तों देखिए, ये हमने कर दी वाटरिंग और पौधे को फुल सनलाइट में आपको प्लेस करना है। अब दोस्तों ये हो गई बात कंपोस्टिंग की। अब आते हैं हम जो हमने लिक्विड फर्टिलाइजर आपको दिखाया है। ये लिक्विड फर्टिलाइजर आपको पाँच एम एल एक लीटर पानी में मिला के डाइल्यूट करके इस पौधे पे आप स्प्रे भी कर दीजिए और साथ में मिट्टी में भी उसको डाल दीजिए। तो आपको जो ट्रेस एलिमेंट्स हैं, आयरन की कमी हो, ये सीवीड लिक्विड फर्टिलाइजर जो है आपका पूरा कर देता है। तो अगर महीने में एक बार आप सीवीड का यूज करते हैं तो आपके पौधे में डिफिशियंसी नहीं आएगी, पौधा काफी अच्छे से ग्रोथ करेगा। अब दोस्तों इतनी चीजों के बाद gudhal के पौधे में एक जो अक्सर चीजें हम देखते हैं, इस प्रकार से आप देख सकते हैं, मिलीबग जो होता है gudhal पे अटैक करता है और इसकी वजह से मैं आपको दिखाऊं ये जब बड़े पैमाने पे अटैक करते हैं तो इनका क्या नुकसान होता है। ये देखिए दोस्तों, ये जो मेरा दूसरा पौधा है मैं आपको दिखाता हूं थोड़ा करीब से।
ये देखिए, ये जब अच्छे से अटैक कर लेते हैं तो ये वहाँ पे लीव्स को और जो कलियाँ बन रही होती हैं उन्हें ड्राई करने लग जाते हैं और वहाँ से जो उनका रस होता है उसे चूस लेते हैं। तो इनका सफाया करना बहुत ही आवश्यक होता है। अब इनका सफाया कैसे करना है, तो पहली बात तो ये फैलते हैं चींटियों की वजह से। जब गमले में चींटियाँ होती हैं तो वो इनके जो लार्वा होते हैं उनको खाते हैं और उनके जो अंडे होते हैं उन्हें अपने पैरों से पूरे पौधों पे फैला देते हैं। तो इनसे बचने के लिए हमें करना है नीम ऑयल का स्प्रे। नीम ऑयल का स्प्रे आप सभी जानते हैं कि नीम ऑयल का स्प्रे पौधों के लिए बहुत ही ज़रूरी है, खास करके जो इस प्रकार से जो मिली बग हैं या साथ में चींटियां हैं इन सबसे बचाने के लिए। और मिली बग के साथ साथ ये देखिए ये कैटरपिलर जो पत्तों को नुकसान पहुंचाते हैं, तो इन सबसे बचाने के लिए हम स्प्रे करेंगे इस पर नीम ऑयल का। नीम ऑयल का स्प्रे कैसे करना है, तो हम पाँच से दस एम एल नीम ऑयल साथ में हैंड वॉश कोई भी डिटर्जेंट लेके एक लीटर पानी में मिक्स करेंगे और उसे स्प्रे करेंगे। तो दोस्तों ये देखिए हमने एक लीटर पानी ले लिया है और इसमें हम इस प्रकार से नीम ऑयल, देखिए कंसंट्रेटेड होता है, तो इसे हम इस एक लीटर पानी में, ज़्यादा मात्रा नहीं मिलानी है, पाँच से दस एम एल आप एक लीटर पानी में नीम ऑयल मिलाएं और साथ में कोई भी हैंड वॉश हो या फिर शैम्पू हो, आप इस प्रकार से इस पानी में मिला दें और इन्हें अच्छे से मिक्स कर लें। मिक्स करने के बाद दोस्तों इसे आपको अपने पौधों पे स्प्रे करना है और ध्यान रहे कि स्प्रे ऐसा करना है कि पत्तियों के आगे पीछे दोनों तरफ हमें स्प्रे करना है, क्योंकि पत्तियों के पीछे जो होता है वो इंसेक्टिसाइड्स जो होते हैं छिपे होते हैं। जहाँ ज़्यादा आपको मात्रा में मिलीबग दिखाई दे वहाँ थोड़ी तेज़ प्रेशर से आप प्रेस इसको स्प्रे कर दें ताकि वो निकल जाए यहाँ से। तो इस प्रकार देखिए हमने पूरे पौधे पे आगे पीछे चारों तरफ से स्प्रे कर देना है, जिससे कि जितने भी इंसेक्ट्स हों उन सब पे ये जो हमारा हमने स्प्रे तैयार किया हुआ है ये पड़ जाए और वो या तो मर जाए या फिर पौधों को छोड़कर भाग जाए। तो ये चीज़ें आपको अगर ज़्यादा अटैक हो गया है इंसेक्ट्स का तो हफ्ते में एक बार, और नहीं तो आप पंद्रह से बीस दिन में एक बार नीम ऑयल का स्प्रे प्रिवेंटिव मेथड के तौर पे ज़रूर करिए, जिससे कि आपके पौधे में इंसेक्ट इंसेक्ट्स का अटैक ना के बराबर रहे। तो ये दोस्तों बहुत ही ज़रूरी है। इस प्रकार से अगर आप अपने gudhal को रखेंगे तो जो फ्लावर ड्रॉप्स हैं या पत्ते पीले पड़ रहे हैं इससे आपको निजात मिल जाएगी।